जय श्री राधे कृष्ण साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखा जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके और अपने इष्टदेव को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। साथियों, महालक्ष्मी पूजन हो गया, दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं हो गई। अब माता की जो हमने ये चौकी सजाई है, जो ये सामग्री है, इस पूजन सामग्री का हम क्या करें और कैसे करें। सबसे पहले देखिए, ये देखिए, ये जो हमने कलश रखा था, ये कलश है, इसके ऊपर हमने अक्षत रखे थे, नीचे हमने गेहूं रखे थे, धनिया है, ये भोग है जो लगाया है पूजा में, और ये कुछ दक्षिणा होती है जो चढ़ाते हैं, ये श्रीफल जो हमने चढ़ाया था, ये फ्रूट है, ये भी हमारे पास गेहूं है, खील बताशे का भोग, ये सारी सामग्री है। अब इस चौकी को हम किस प्रकार हटाएं और क्या हम रखें और क्या हम विसर्जित करेंगे, आराम से देखिएगा, बहुत ध्यान से देखिएगा, धीरे धीरे बता रही हूँ, आप अच्छे से समझ लीजिएगा। सर्वप्रथम आपका आपने अखंड ज्योति जलाई हो या कुछ भी, तो सुबह आप उठेंगे तो आपका दीपक शांत हो चुका होगा। तो सबसे पहले एक दीपक को प्रज्वलित कर लीजिएगा, एक दीपक को प्रज्वलित प्रज्वलित कर लेंगे और जो आप दैनिक पूजा करते हैं वो आप पूजा कर लेंगे, ठीक है। उसके पश्चात आपने इस दीपक को एक जगह अलग स्थान दे देना है, यहीं दे सकते हैं या आप अपने मंदिर में ही दूसरे स्थान पर इस दीपक को स्थान दे सकते हैं थोड़ी देर के लिए, जब तक कि हम चीजों को पूर्ण रूप से अलग ना करें। और जब हम महालक्ष्मी और ganesh जी को जहां मंदिर में विराजमान करेंगे, चौकी से हटाकर, वहां पर ये दीपक जलेगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है, ये दीपक वहां पर जाएगा और वहां पर ये दीपक जलेगा। सर्वप्रथम इस सारी सामग्री में से हम सबसे पहले ये जो हमने धन पोटली बनाई है, जिसके अंदर कमल गट्टे हैं, जिसके अंदर गोमती चक्र है, जिसके अंदर कोड़ी है, जिसके अंदर सिक्का है, जिसके अंदर लाल गुंजा है, ये सब आपने बनाया होगा। ये माता रानी के और श्री ganesh जी के चरणों में लगा के, अपने मस्तक से लगाकर सर्वप्रथम आप इसको ले लेंगे और इसको लेकर आप अपने धन क्षेत्र में रखेंगे। बहुत संभाल कर आप अपने धन क्षेत्र में व्यवसाय करते हैं तो व्यवसायिक स्थल पर भी आप इसको रख लेंगे। उसके पश्चात हम कलश को उठाते, कलश के ऊपर हमने रखे थे अक्षत, कलश के ऊपर हमने अक्षत रखे थे ये, और अभी ये अक्षत मैं बताती हूँ क्या करना है। हमने इनको अपने पास में ही रख लिया है। सर्वप्रथम ये कलश है, ये उठाएंगे और इसको मस्तक से लगाते हैं, कलश को मस्तक से लगाते हैं और माता laxmi से मनी मन प्रार्थना करते हैं कि जो भी हमारे पूजा में त्रुटि हुई हो उसे क्षमा करें। और ये जो पंच पल्लव लगे हुए हैं, इन पल्लव की सहायता से ये जो जल है इसको आप पूरे घर के अंदर छिड़कते हैं, ठीक है। पूरे घर के अंदर छिड़कने के पश्चात बाहर तक जाकर फिर आप इसे किसी पौधे में दे देते हैं, ठीक है। अब इस कलश के अंदर हमने डाली थी सुपारी, सिक्का और कमल गट्टा, आपको दिखाई भी दे रहा होगा, सुपारी, सिक्का और कमल गट्टा। ये जल विसर्जित कर देंगे और सुपारी, सिक्का और कमल गट्टा ले आएंगे। ये आप अपने पास संभाल के रख सकते हैं, अपने घर के मंदिर में भी रख सकते हैं और आप अपने किसी धन क्षेत्र में भी रख सकते हैं। उसके पश्चात हम सब यहाँ से लेंगे श्रीफल। ये देखिए श्रीफल, चुन्नी नहीं लपेटी कलावा, क्योंकि मैंने इन सबके ऊपर स्वास्तिक और बिंदी लगाई होती है। अगर आप ये नहीं भी लगा रहे हो और आपने ये लगाया तो भी ये पूर्ण माना जाता है।
तो हम इसको भी मस्तक से लगाएंगे और अपनी गोदी में ले लेंगे। जो महिलाएं हैं अगर मंदिर करेंगी तो इस तरह से आप अपनी गोदी में ले लेंगे। जैसे ये मैंने अपने इसमें ले लिया आंचल में, ठीक है, इसे आंचल में ले लेंगे, मस्तक से लगा लेंगे और इसको प्रसाद स्वरूप खोलकर सब ग्रहण करेंगे। इसको भी बहुत संभाल के आप रख लीजिए, इसको प्रसाद स्वरूप आपको ग्रहण करना है, ठीक है। अब बात आती है यहाँ पर जो फल है, ये जो फल है ये गाय को खिला दीजिएगा। अगर गाय नहीं मिलती तो कन्या को आप दे दीजिएगा, ठीक है। फल गाय को या कन्या को दे दिए जाते हैं। फिर उसके बाद ये दक्षिणा जो हमने चढ़ाई थी, तो आप इस दक्षिणा को आप अपने धन क्षेत्र में रखिए, अपने पर्स में रखिए, जहां भी मर्जी चाहे आप इस दक्षिणा को रख सकते हैं संभाल कर। फिर उसके पश्चात बारी आती है चांदी का सिक्का। ये चांदी का सिक्का जो देखिए हमने laxmi ganesh जी का ये चांदी का सिक्का लिया था। इस चांदी के सिक्के को आपने जहां से लिया था, अपने तिजोरी में से, अपने जहां आप सोना चांदी वहां रखती हैं वहीं पर इसको माथे से लगाकर रख लीजिएगा, ठीक है। अब बात आती है हमारे पास ये जो भोग है यहाँ पर, क्योंकि कुछ भोग तो आपने रात को ग्रहण कर लिया होगा पूजा के बाद यहाँ से लेकर, ये ये खील बताशे, मखाने और ये मिठाई, ये चारों चीज इस फ्रूट के साथ जो हमने फल हटाए हैं उन फल के साथ गाय माता को खिला दीजिएगा। बहुत आराम से बता रही हूँ क्योंकि देखिए पूजा करना जितना ज्यादा जरूरी होता है, चौकी का विसर्जन यानी कि पूजन सामग्री का विसर्जन करना भी उससे ही ज्यादा जरूरी होता है। तो अब हमारे पास ये इत्र की शीशी थी जो हमने इत्र लगाया था, ये आप अपने यूज में ले लेंगे, ये वापस मंदिर में नहीं रखेंगे, ये आप अपने लगा लीजिएगा, महक जाएगा आपका जीवन, ठीक है। ये ड्राई फ्रूट का यहाँ पर भोग लगा हुआ है, ये भी सब बिल्कुल आराम से, ये बताशे का भोग है। ये जितनी भी सामग्री मैं दिखा रही हूँ ये सारी की सारी सामग्री आप गाय को ही खिलाएंगे, ठीक है। अब ये देखिए हमारे पास बचा ये गेहूं और ये धनिया। इस धनिया को आपके घर में यूज होता हो तो थोड़ा सा पीस के यूज करिएगा, बाकी गमले में आप इसको बीज दीजिएगा और जो उगेगा उसको आप यूज कर लीजिएगा। उग जाता है धनिया बहुत आसानी से, आप उसे यूज कर लेंगे, ठीक है। कुछ अपने घर में वैसे भी यूज कर सकते हैं, अगर आप साबुत मसाले खाते हैं तो उसमें भी यूज कर सकते हैं। और ये गेहूं को आप अनाज जहां आप रखते हो उसी में अनाज में इसको रख दीजिएगा। अगर आपके पास साबुत गेहूं नहीं है या आपको अनाज भंडारण की जगह नहीं, मतलब आपके पास ऐसी कुछ, तो ये आप गाय को खिला सकते हैं, लेकिन इसमें से दो चार दाने आप अपने पास रख के फिर ये गाय को खिला दीजिएगा। इसके बाद बात आती है, ये देखिए फूल, फूल माला। वैसे मैं, मेरा ये कहना है कि फूल माला को ना कभी भी आप एकदम से इधर उधर नहीं डालिए। ये भगवान जी की फूल माला को संभाल के लीजिए, मस्तक से लगाइए और उसके बाद अपने घर में कहीं भी, इसमें बहुत सुगंध है क्योंकि हमने बहुत सारा इत्र लगाया था, तो आप इसको घर में कहीं भी टांग दीजिए, टांग दीजिए किसी खूंटी पर कहीं भी, लेकिन मंदिर में नहीं रखेंगे इसको दोबारा। किसी खूंटी पर टांग दीजिए, किसी दरवाजे के डोर के आसपास कहीं भी जहां हैंग कर दीजिए, कहने का मतलब हैंग कर दीजिए। और जब ये पुष्प सूखने लगेंगे तब आप फिर इन पुष्प को किसी क्यारी में डाल दीजिएगा, तो फिर आपके यहाँ बहुत अच्छे से गेंदे के फूल हो जाएंगे और ये आपकी यूज भी हो जाएगी।
ठीक है, अब हमारे पास बचे ये पुष्प, हमारे पास बचा ये देखिए हमने कमल गट्टा और सुपारी, ये हमने ये वहां से जो कलश में से निकलेगा कमल गट्टा और सुपारी, और एक ये जो कमल गट्टा सुपारी यहाँ पर चढ़ा हुआ है, इसको संभाल कर अपने पास आपको रखना है, इसको ना विसर्जित करना है ना ही किसी को देना है। ठीक है, इसको भी संभाल के हम रख लेंगे। अब ये जो हमारे पास प्लेट है जिसमें कि हमने ये माउंटेन बनाया था चावल का, कहते हैं ये अपार धन संपदा का प्रतीक होता है। ठीक है, और ये यहाँ पर ही हमने कमल का फूल भी बनाया था। तो जितना हमारे बहुत संभाल के देखिए आप यहाँ से इसको बहुत संभाल के यहाँ पर रख लीजिएगा पुष्प को, जितने भी फूल हैं। अब ये जो आपने भंडार भरा था, ये जो आपने भंडार भरा था, इस भंडार को आपको अपने घर के चावल में किसी पॉलीथीन में बांधकर उसको अलग से रख देना, नीचे चावल के डब्बे में नीचे रख लेना इसको संभाल के। ठीक है, जब भी आप चावल चेंज करोगे या डब्बा साफ करोगे तो ये पॉलीथीन में होंगे तो ये आपके पास बचे रहेंगे। अब आपको ये लगेगा कि हमारे राइस खराब हो जाएंगे, आप इसको एक महीना यानी कि अगली पूर्णिमा तक तो आप इनको रखिए, उसके बाद आप चाहें तो इन्हें पक्षियों को डाल सकते हैं, लेकिन आपको अपने ये चावल के बर्तन में इसको रखना चाहिए। फिर माथे से लगाकर आप इस प्लेट को भी हटा लेंगे। ये वाले जो चावल थे जो हमने इसके ऊपर रखे थे कलश के ऊपर, ये वाले चावल और ये वाले गेहूं जो हमने कलश के नीचे रखे थे, इनको आप मिक्स भी कर सकते हैं और इनको अलग-अलग भी रख सकते हैं। ये पक्षियों को जाते हैं, इन्हें आप पक्षियों को देंगे, ये वाले गेहूं भी और ये वाले चावल भी। ठीक है, ये पक्षियों को एक एक चीज मैंने आपको बता दी है। अब ये जो हमारे पास घास बची है और ये हमारे पास पुष्प बचे हैं और ये जो खील वगैरह है, ये सारी की सारी चीजें आप इकट्ठा करके गाय को ही दे दीजिएगा। और अगर गाय को नहीं, ये पुष्प है नहीं खाएगी तो आप इसे किसी प्लांट के नीचे रख देना। ठीक है, ये जो सामान है ये आप किसी प्लांट के नीचे रख देना। और जो ये चौकी के नीचे गेहूं थे ना, जिस पर हमने भगवान जी को स्थापित किया था, ये भी पक्षी को चले जाएंगे। यानी कि ये सारी सामग्री, ये सारी सामग्री पक्षी को चली जाएगी, ये सारी चीजें, ठीक है, ये पक्षी को चली जाएंगी और ये किसी प्लांट के नीचे रख दिए जाएंगे पुष्प वगैरह। क्लियर है मेरी बात? और भगवान जी को उनके स्थान पर ले जाएंगे और वहां पर रखने के बाद भगवान जी के आगे वो दीपक जो हमने पूजा करने से, जो हमने चौकी हटाने से पूर्व जलाया था, उसको हम फिर पुनः उसी दीपक को भगवान जी के समक्ष जलते रहने देंगे। जैसे ये देखिए मैंने साइड में रख दिया था, और जब हम यहाँ से लेकर जाएंगे भगवान जी को, अगर आपने अलग चौकी लगाई है तब, तो फिर आप इसको दीपक को वहीं भगवान जी के समक्ष जलते रहने देंगे। आशा करती हूँ आपको सारी चीजें समझ में आ गई। ये बचा पीला कपड़ा जो हमने इस पे बिछाया था, ये आप अपने घर के मंदिर में साफ करके रख लीजिएगा आराम से, ये फिर, फिर, फिर भी, भी काम आ जाता है गंगा जल छिड़कने के बाद। ठीक है, तो हमने आपको कप-, सब कुछ बता दिया है, वस्त्र से लेकर भगवान जी तो अपने स्थान पर चले ही जाएंगे। ये आपको पक्षियों को डालना है, ये आपको किसी प्लांट के नीचे डालना है, जल कैसे विसर्जित करना है, क्या भोग स्वरूप ग्रहण करना है, क्या गाय को देना है, सब कुछ विधि आपको बताई है।
जिस प्रकार पूजन महत्वपूर्ण है उस प्रकार विसर्जन भी महत्वपूर्ण है, जिससे कि ऐसा ना हो कोई त्रुटि हो और माता laxmi की पूजा का फल आपको ना मिल पाए। मतलब मिलेगा तो जरूर, पर मतलब सावधानी रखने की आवश्यकता है। तो आशा करती हूँ विसर्जन की संपूर्ण विधि आपको समझ में आ गई होगी। तो आज के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए। आशा करती हूँ वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगी। मिलते हैं एक और जबरदस्त वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपने अपनों का ख्याल कीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, जितना चाहे अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में जय माता laxmi, ओम श्री गणेशाय नमः कुछ भी लिखिए, लेकिन लिखिए जरूर। ईश्वर आपकी मदद करे।